नमस्कार मैं अनुश्का बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज शाम तक के खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर लॉक्डाउन बराने पर 25 मई से पहले आज आएगा फैसला अब हर घर तक कोरोना जाज के लिए पहुँचेगी आर्टी पीसी आर वैन ग्रामीन इलाकों में बढ़ सकती है लॉक्डाउन की दोरान सकती व्यार के इन चार असकतालों में होगा ब्लैक फंगस का इलाज कानते हैं खबर विस्तार से ग्रामीन इलाकों में बड़ सकती है लॉक्डाउन की दोरान सकती व्यार के इलाकों में की मामले देखे जा रहे है वही गाव में आज भी लोग्डाउन का पालन करती नहीं दीख रहा है इसके तहत शादी विवाह में भी करक्रम में लोगों को जागरूप कर अनावशक भी जुटाने से रोगा जाएगा इसके साथ ही गाव में होने वाले शादी वसराद कर्म की रिपोर्ट भी दी जाएगी इसके साथ ही बीडियों वसी ओ को बिमारों की पहचान कर खबर करने की जुमिदारी दी गई है इसके ल कामलों में भी कमी आई है जिसे लेकर स्वास्त मंतरी मंगल पांडे ने कहा कि कुरोना की दूसरी लहर में अब बिहार में हालात बैतर हो रहा है और सरकार अब तीसरे चरन से निपटने के लिए पहले सही तयारी में लगे हुए है उन्होंने कहा कि रोज्याना एक लाख से अधिक जाच की जारी है जो जाच में पॉजिटिव पाए जा रहे है उनको तुरंट आइसोलेट किया जारा है जिसकारण मरीज की संख्या कम हो रही है वही कोरोना की तीसरे फेज के लिए स्वास्त विभाग अभी से ही उपकरन की ववस्ता कर रहा है साथ ही तीन महिनों क बाहल करने की पूरी छूट सभी जिलों की सिविल सर्जन को दी गई है साथ ही इन करिमियों को मांदे भी दिया जाएगा वही उनों ने बताया कि आज वैक्सीन आ गई है जिससे वैक्सिनेशन कारेज जारी रहेगा मौसम विभाग ने गरज के साथ बारिश होने के जिता है असार विहार में फिर से मौसम में थोरा परिवर्तन देखने को मिल रहा है राज के दिकांस हिस्तों में आंसिक बादल चाये हैं और कई स्थानों पर मध्यम बारिश भी दर्श की गई जिस वज़ा से तापमान में गिराबा ठोड़ी है इसके दाहत मौसम वेग्यानिक शेलेंद कुमार पटेल ने बताया कि फिछले 24 गंटे के दोरान राज की पुर्वी भाग और उत्तर मध्य भाग में हलकी से मध्यम वर्शा दर्श की गई इस दोरान भागलपूर में 45 मिलिमीटर डुपॉली में 28 मिल मनिहारी में 31 मिलिमीटर वर्शा दर्श की गई वहीं अगले 48 गंटों तक बिहार के उत्तर पुर्वी भाग को छोड़कर शेस भाग में मौसम शुष्क और आसमान में आंसिक रूप से बादल छाय रहने का नुमान है इस दोरान एक दोर सतानों पर गरज वाले बादल के स साथ ही बारिश होने की भी संभावना जिताई गई है राज में अवैद बालु खनन करने वालों की अब खेर नहीं होगी क्योंकि इसके निगरानी के लिए अब अतिरिक्त पुलिस फोर्स लगाए जाएंगे बताते चले कि राज के मुख्य सचिव के दवारा इस विशय को गंभीरता से लेने के बाद ही अब खनन माफियाओं पर खास नज़र लखी जारी है इसके तरफ पटना के अलावे रोतास बोजपूर और अंगबाद वा सारन जिलो में सबसे ज़्यादा सतरकता बरतने को कहा गया है इसके लिए पुलिस मुख्याले ने कारभाई से पने सारन से 34, कैमूर से 31, रोतास से 28 और अंगबाद से 12 जबकी पटना से सबसे कम दो लोगों की गिरफतारी हुई है शादी समारों की तरह सजा है टेकारी प्रखंड का सामुदाई किचन सेंटर सरकारी निर्देश के अनुसार कुर्णा महामारी में हर जीले में सामुद सामुदाई किचन की हर ओड जर चाहुरी है दरसल गया के टेकारी प्रखंड कारेयाले की समीप सामुदाई किचन सेंटर को एक शादी समारों की तरह सजाए गया है लोग यहां आराम सी कुर्सी पर बैट कर खा सकते हैं इसके अलावे बच्चों का भी ध्यान रखा जा रह है वहीं होम आईसोलेशन बालों को भी घर तक खाना पहुचा जाता है इसके साथ ही यहां कोरोना टी का करन के साथ ही जॉब कार्ड के प्रती जाग रुखता के लिए संदेश भी लिखे गया है अब हर घर तक कोरोना जाज के लिए पहुचेगी आर्टी पीसी आर वैन किया है इसके तहत यहला पटना और इसके समीव की जिलो को फिलाल मिलेगा मुखी मंतरी ने पटना एवं निकटवर्ती जिलो के लिए इस चलंत टेस्टिंग वैन को रवाना किया है वहीं बाद में और भी वैन की उप्लबदता हो जाने पर अन जिलो में भी इसे की गई है और इसक्रम में प्रति दिन एक चलंत टेस्टिंग वैन से एक हजार जाच होगी और 24 गंटे में इसकी रूपोर भी लोगों को मिल जाएगी वीडियो कौल के मादम से डॉक्टरों ने कबार परे वैंटिलेटर को कर दिया ठीक कोरोना पिरित मरीज के लिए में कई जगा वैंटिलेटर तो हैं मगर उसे चलाने के लिए टकनीसियन की कमी है मगर और अंगबाद के सदरस्पताल में संसादनों की कमी के बाद भी एक डॉक्टर और कुछ नरसों के सार्थक प्रयास ने इस मुस्किल का भी हल धून निकाला है इन डॉक्टर ने वीडि जनमजे की प्रमुग भूमी का बताए गई है इसके तहत जुले के डीम, एस्पी, डीडीसी, सिवल सर्जन, डीपीम वकुछ अन्य अधिकारियों के साथ आपात बैठक कर इस मामली का हल निकाला गया वही अस्पताल में की गई इस व्यवस्ता से राज सरकार भी काफी प् कवधी के पोड़े होने में अब दो दिन बाखी है वही बिहार में कोरोना मामले में सुधार भी दिखा है जिस वज़ासे संशय बना हुआ है कि लॉंगडाउन को आगे बढ़ाय जाएगा या नहीं इसक्रम में मुक्यमंदरी नितेश कुमार्ण इस संकेत दिये हैं कि द्वारा गाइडलाइन का पालन किया जा रहा है इसे का नतीजा है कि अब मरीजों के संख्या में कुछ दिनों से कमी आ रही है इसलिए इस समन में 25 मई के पूर्व लॉंगडाउन को लिकर आवश्यक निरने लिया जाएगा गंगा नदी पर बन रहे हैं 9 मेगा पुल जल् बैठक में बदादिकारियों को निर्देश दिया है कि गंगा नदी पर निर्माना धीन 9 मेगा पुल पर योजना को समय सिवा के अंदर ही पूरा करें उन्होंने कहा कि उनके द्वारा मुगेर घाट रेल सरकपुल का शिलाने आसवर से 2003 में अटल भिहारी वाजपी जी से क निर्माना धीन निर्देश दिया गया है इसके साथ मुख्यमंत्री ने दिगवारा से शेरपूर के बीच चैया लेन पूल बेगुसराय में मतिहानि से सामो के बीच निर्देश दिया गया है अधी कदम उठाते हुए भारतिय रेलवे ने बिहार की तरब चलने वाली ट्रेनों को रद करने का फैसला जारी किया है इसके दहाद भुवनेश्वर पूरी येशवदपूर आदी स्टेशनों से चलने वाली कुछ स्पेशल ट्रेनों का परिचालन और स्थाय तोर पर में रिकवरी रेट बढ़ी लेकिन मौत के मामलों में नहीं है बहतर स्थिती राज में लॉक्डाउन लगाने का असर दिखा है कि आए दिन कोर्णा के मामलों में अब कमी आ रही है इस दोरान अगर हम पांच मई से लेकर बीते दिन 22 मई तक की बात करें तो लॉक्डाउन क कुल 18 दिनों के दोरान संक्रमंदर में लगभग 12.48 फीसेदी के कमी आई है इस दोरान 14 दिसाबलब 4-4 फीसेदी के करीब रिकवरी दर भी बड़ी है गौर तलब है कि राज में 4 वा 5 मई को संक्रमंदर 15 फीसेदी से अधिक थी जबकि अब मात्रे 3 दिसाबलब 1-1 पहुँच गया है दूसरी तरफ कुरोन संक्रमंदर से मौत के मावलों में अभी इस्तिती उतनी बहतर नहीं हो पाई है आकरे बताते हैं कि राज में 4 मई तक कुल 2926 मौत हो चुकी थी जबकि 22 मई को यह आकरा 4442 दर्स किया गया है इस से साब है कि मात्र 18 दिनों में करीब 1516 लोगों की मौत कुरोना से हुई है बिहार के इन 4 अस्पतालों में होगा ब्लैक फंगस का इलाज सूबे बिहार में अब ब्लैक फंगस को महामारी घुशित कर दिया गया है अब इससे जुरे सारे गाइडलाइन्स अस्पतालों को मानने होंगे और इसके आकरे अस्पता बता दे कि बिहार में ब्लैक फंगस का आकरा बढ़कर एक सोचोह तर पहुँच चुका है ब्लैक फंगस की बारे में विशे सग्यों का कहना है कि यह शरीर के बारी हिस्से से होकर अंदर प्रवेश कर आख या मस्तस्क की टीशू में पहुचकर बुरी तरह से डैमेज कर देत है इस लेटर में उन्होंने बिहार के मुख्य मंत्री चेत्र विकास योजना और विधाय के शिक निरिकोश को रेकर उनका ध्यान… अब उपयोग के आसंतलन को कम करने के लिए किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि अब बिहार के दो-तीन बड़े शेहरों को छोड़ दिया जाए तो ज़्यादतर जगहों पर स्वास्त ववस्ता बेहादी खराब है यह भी लिखा है कि इस साल स्वास्त विवाग का बजट 13,000 करों रुपे कर रखा है जिसमें शहरी छेत्रों में स्वास्त सनचना को बैतर करने के लिए कुल 2669 करों रुपे रखे गया है ऐसे में बि दायकों के 636 करोड से कितना स्वास्त ववस्ता बैतर कर पाएंगे आईपेल के बचे हुए मैच का UAE में हो सकता है आयूजन कोरिणा वारस के कारण आईपेल 2021 को बीच में ही स्थगित करना परा जिसके बाद क्रिकेट टीमों के इस साल व्यस्तर शेडियूल के बीच बाकि जा रहा है कि भारत और इंगलान के बीच पांच मैचों के टेस सिरीज के बाद 15 सितंबर से 15 अक्टूबर के बीच बचे हुए 31 मैचों को खेल कर आईपेल के 14 सीजन को खत्म किया जा सकता है देशबर में कोरोना मामलों में आ रही है लगतार गिरावर देशबर में अच्छी कवर यह है कि कोरोना मामले घट रहा है जिसके बाद देशबर में कुल एक्टिव केस अब 28,5,399 हो गए है वह अगर बात हम अपने बिहार के करें तो बिहार में बीते दिन के बीते 24 गंटे में कुल 4,345 नई कोरोना केस आए है तो चले बढ़ते हैं आज के सवाल क्यों और आज के सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार बिहार में लॉकडाउन के अवधी को 25 मई से आगे बढ़ा देना चाहिए या नहीं अब अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताया और बिहार से जड़े कब्रों से अपडेटे रहने के लिए जड़े रहें बिहारी न्यूस के साथ तब तक के लिए नमस्कार